आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ गेहूं के आटे से बना हुआ बहुत ही मज़ेदार एकदम क्रिस्पी नाश्ते की रेसिपी। सभी तरफ बरसात का मौसम है और बारिश के मौसम में कुछ न कुछ गर्मा गर्म नाश्ता खाने का मज़ा ही अलग है। तो आप मेरी इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कर कर देखिए, बहुत ही आसान और बहुत ही लाजवाब है। साथ ही ये जो नाश्ता है ना, बच्चों को भी बहुत ही पसंद आने वाला है। तो मैं वर्षा भावसार, Rasoi Ghar में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए फ्रेंड्स, इस आसान सी रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। लेकिन हर बार की तरह छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आज की वीडियो आपको पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए बनाते हैं मज़ेदार नाश्ता।
चलिए इसके लिए सबसे पहले डो लगाकर तैयार कर लेते हैं। तो एक मिक्सिंग बाउल में हम डालेंगे डेढ़ कप गेहूं का आटा। आटे में डाल देते हैं थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा हम यहाँ पर अजवाइन डाल रहे हैं। तो हाथों से क्रश करते हुए अजवाइन को डालेंगे ताकि जो अजवाइन की खुशबू है ना आटे में बढ़िया से आए। और अब हम यहाँ पर डाल देंगे थोड़ा सा तेल, लगभग दो छोटे चम्मच तेल की जगह आप यहाँ पर घी का भी यूज़ कर सकते हो। अब इन सभी चीज़ों को एक बार बढ़िया से मिक्स कर लेते हैं। तो क्रम्बल करते हुए मिक्स कीजिए। तो चलिए यहाँ पर देखिए सभी चीज़ें बढ़िया से मिक्स हो चुकी है। तो अब हम इसका डो लगाकर तैयार करेंगे। तो पानी पहले कम कम ही डालें क्योंकि जो इसका डो है हमें बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं चाहिए। थोड़ा सा हमें इसका डो हार्ड ही बनाना है। जिस तरह से हम पूड़ी के लिए डो बनाते हैं ना, बस उसी तरह से हमें यहाँ पर इसका डो लगाकर तैयार करना है। तो यहाँ पर देखिए थोड़ा थोड़ा पानी डालकर मैं डो लगाकर तैयार कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स, अगर आपके पास पहले से आटा लगा हुआ हो तो उसका भी आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हो। मेरे पास आटा नहीं था तो मैं लगा रही थी, तो इसमें मैंने थोड़ा सा अजवाइन और थोड़ा सा तेल डाल दिया है। अगर आप नहीं भी डालेंगे तो ये जो नाश्ता है बहुत ही खस्ता बनेगा। तो चलिए अब हम इसे कवर कर देते हैं और कवर कर कर साइड में रख देंगे ताकि आटा भी बढ़िया से सेट हो जाए और तब तक हम यहाँ पर आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर दो आलू लिए हैं। ये उबले हुए आलू हैं। आलू को उबाल लीजिए और छिलका निकालने के बाद जब ये ठंडे हो जाएं तब इस तरह से मैशर से इन्हें मैश कर लेते हैं। तो आलू को हमें यहाँ पर थोड़ा अच्छे से ही मैश करना है, यानी आलू में कोई भी बड़े-बड़े पीस नहीं होना चाहिए। आप चाहें तो वैसे आलू को ग्रेटर से ग्रेट भी कर सकते हो। तो यहाँ पर देखिए आलू को मैंने बढ़िया से मैश कर लिया है। तो चलिए अब हम यहाँ पर इसमें कुछ मसाले मिला देते हैं। तो आधी चम्मच मैं यहाँ पर डाल रही हूँ नमक, एक चम्मच हम डालेंगे काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, इससे कलर बहुत ही बढ़िया आएगा। अगर नहीं डालना चाहे तो नॉर्मल लाल मिर्च का भी यूज़ कर सकते हो। थोड़ी सी डाल देंगे हल्दी पाउडर और आधी चम्मच के आसपास डाल देते हैं धनिया पाउडर और आधे ही चम्मच मैं यहाँ पर डाल रही हूँ अमचूर पाउडर। अब इन सभी चीज़ों को एक बार बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। तो इसकी जो फीलिंग है बिल्कुल आपके ऊपर है, आप जितना भी चटपटा फीलिंग को रखना चाहो उस हिसाब से आप यहाँ पर लाल मिर्च की मात्रा या सारे मसाले आप अपने हिसाब से मैनेज कर सकते हो। तो चलिए ये देखिए मसाला भी यहाँ पर बढ़िया से मिक्स हो चुका है। तो अब मैं इसमें डाल देती हूँ हरी मिर्च और बारीक कटा हुआ धनिया पत्ती। तो पहले डालना भूल गई थी इसलिए मैं यहाँ पर इस समय इनका यूज़ कर रही हूँ। अब इन्हें भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं।
तो फ्रेंड्स, बहुत ही मज़ेदार नाश्ता आज यहाँ पर बनने वाला है और बच्चों को भी ये बहुत ही पसंद आएगा, क्योंकि बच्चों को वैसे भी आलू बहुत ही पसंद आते हैं। तो यहाँ पर देखिए सभी चीज़ अच्छे से मिक्स हो चुकी हैं। तो अब हम यहाँ पर इनकी बॉल्स बनाकर तैयार करेंगे, लेकिन जो इनकी बॉल्स हैं हमें बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं बनाना है। आप देख सकते हैं मैंने किस साइज़ की ली है। अब इस तरह से थोड़ा सा हथेलियों पे या फिर उंगली की सहायता से इसे थोड़ा सा फ्लैट कर लेते हैं। और अब मैं इसके अंदर रख रही हूँ चीज़। ये मैंने चीज़ स्लाइस ली है। अगर आपके पास चीज़ क्यूब्स हो तो उसका भी यूज़ कर सकते हो। तो चीज़ स्लाइस के हम यहाँ पर दो पीस कर लेंगे और इस तरह से मोड़ते हुए इसके अंदर रखेंगे। देखिए बच्चों के लिए बना रहे हैं तो चीज़ का यूज़ कीजिए, यानी आपके घर में अगर चीज़ का टेस्ट पसंद आता है तो ही आप यहाँ पर चीज़ का यूज़ कीजिए, नहीं तो आप केवल आलू के मसाले के साथ इसे बना सकते हो, या फिर अगर आप चाहें तो यहाँ पर पनीर क्यूब्स का भी यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पर देखिए इसे मैंने फिर से बढ़िया से बॉल का शेप दे दिया है। तो आप देख सकते हैं ना, बस इसी साइज़ की हमें यहाँ पर बनाकर तैयार करना है। चलिए एक और बनाकर देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स, आलू और चीज़ दोनों ही बच्चों का फेवरेट होता है। तो अगर आपके घर में आलू के पराठे बहुत ज़्यादा बनते हैं और बच्चे खाकर बोर हो गए हैं तो इस तरह से आप उन्हें बनाकर दीजिए, क्योंकि आटा भी वही है और साथ ही फिलिंग भी आलू की ही हमने यूज़ की है। तो फटाफट से इस तरह से आप उन्हें Bina fry किए हुए ये नाश्ता बनाकर दे सकते हो। तो यहाँ पर देखिए बस इसे सभी तरफ से बढ़िया से कवर कर देंगे और फिर से हम इसे घुमाते हुए बॉल का शेप दे देंगे। तो है ना फ्रेंड्स, बहुत ही आसान सी रेसिपी। तो यहाँ पर देखिए बॉल्स तो हमारी बनकर तैयार हो चुकी हैं। तो चलिए आगे देख लेते हैं हम। तो ये जो आटा है ये भी बढ़िया से सेट हो चुका है। इसे रखे हुए भी 10 मिनट का समय हो गया है। तो हम क्या करते हैं, इसे एक बार फिर से मसल लेते हैं ताकि बढ़िया से सॉफ्ट हो जाए, यानी चिकना हो जाए। अब इसमें से हम यहाँ पर बड़ी सी लोई बनाकर तैयार करेंगे। तो इतने आटे में से मैं तीन लोई बनाकर तैयार करूँगी। लोई को हमें यहाँ पर थोड़ी सी बड़ी यानी थोड़ी सी मोटी ही रखना है, क्योंकि जो इसकी रोटी है ना हम बड़ी बनाएंगे। तो इसे मैंने थोड़ा सा सूखे आटे में डिप कर लिया है। तो अब बारी है इसे बेलने की। तो पहले हम इसे थोड़ा सा बेल लेते हैं, अभी बहुत ज़्यादा हमें बड़ा नहीं करना है इसे। यहाँ पर देखिए इस साइज़ की अभी मैंने इसे बेला है। अब इसके ऊपर हम यहाँ पर लगा देंगे बारीक कटी हुई धनिया पत्ती। तो धनिया पत्ती को सभी तरफ बढ़िया से फैला देते हैं और इसके ऊपर हम यहाँ पर डाल देते हैं थोड़ा सा चिली फ्लेक्स, ताकि दिखने में सुंदर लगे। वैसे आप बिना चिली फ्लेक्स बिना धनिया पत्ती के भी इसे बना सकते हो, लेकिन लेकिन दिखने में अच्छा लगे इसीलिए मैंने यहाँ पर इनका यूज़ किया है। तो चिली फ्लेक्स को भी हम यहाँ पर सभी तरफ बढ़िया से फैला देते हैं और इसके ऊपर मैं डाल देती हूँ थोड़ी सी सफ़ेद तिल। अगर आपके पास हो ये चीज़ें तो डाल सकते हो, नहीं तो आप यहाँ पर ओरिगेनो को भी यूज़ कर सकते हो। और अगर आप यहाँ पर गुंथा हुआ आटा ले रहे हो तो इस समय आप यहाँ पर अजवाइन डाल दीजिए, तो आपका जो अजवाइन का फ्लेवर है वो भी इसमें आ जाएगा। चलिए अब हम क्या करते हैं, इसे हल्के हाथों से बेल लेते हैं, यानी थोड़ी सी इसे और बड़ी कर लेंगे।
अगर ज़रूरत पड़े तो आप यहाँ पर सूखे आटे का भी यूज़ कर सकते हो। चलिए अब हम इसे काटेंगे। तो काटने के लिए कोई भी आप कटर ले लीजिए। मैंने तो यहाँ पर एक गोल डिब्बा लिया है। तो जो आपका कटर है बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं होना चाहिए, यानी जिस तरह से हम पूड़ियाँ बनाते हैं ना, बस उसी साइज़ के हमें इन्हें काटना है। वैसे आप चाहें तो यहाँ पर छोटी छोटी पूड़ियाँ बनाकर भी ये नाश्ता बना सकते हो, लेकिन इस तरह से बनाते हैं ना तो बहुत ही फटाफट से ये बन जाता है। चलिए जो इसके साइड के किनारे हैं इसे अलग कर देते हैं। तो आप देख सकते हो ना फ्रेंड्स, कितनी सुंदर ये पूड़ियाँ लग रही हैं। तो अब हम क्या करेंगे, उठाते हुए इनकी साइड चेंज कर देंगे और अब हम इसमें डालेंगे ये फिलिंग जो हमने बना के रखी हुई है। तो बस एक एक पूड़ी लेते जाएंगे। जिस तरफ से हमने मसाला लगाया है वो साइड हमको नीचे रखना है। तो बस जिस तरह से कचौरी में मसाला भरते हैं या फिर आलू के पराठे के लिए आप मसाला भरते हो ना, बस उसी तरह से हमें इसे पैक करना है। जो ऊपर का एक्स्ट्रा पार्ट है इसे हटा देती हूँ और फिर से हम इसे एक गोल शेप दे देंगे। ये देखिए, तो यहाँ पर देखिए इसी तरह से मैंने एक और बनाकर तैयार कर लिया है और जो बाकी के थे वो मैंने यहाँ पर बना लिए हैं। अभी मैंने यहाँ पर छः से सात ही बनाए हैं, जो बाकी बचे हुए हैं ना वो मैं बाद में बनाऊँगी। अब हम इसे बना रहे हैं Appam पैन में। तो पैन में थोड़ा सा तेल डाल देते हैं और अब इन बॉल्स को हम इसके अंदर रखेंगे। तो फ्रेंड्स Bina fry किए बना रहे हैं तो बहुत ही कम तेल का यहाँ पर यूज़ होने वाला है। तो गैस का फ्लेम हम लो रखेंगे और इन्हें कवर नहीं करेंगे क्योंकि हमें इन्हें अच्छे से क्रिस्पी करना है। अगर आप कवर कर देंगे तो ये थोड़े सॉफ्ट रहेंगे, इस बात का ध्यान रखें। जब एक तरफ से थोड़े से ये फ्राई होते हैं, यानी इनमें थोड़ा सा कलर आता है, तब हम इनकी साइड चेंज कर देंगे। आप देख सकते हैं ना फ्रेंड्स, कितना बढ़िया सा इनमें कलर आने लगा है। तो लो टू मीडियम फ्लेम पे आप इन्हें बढ़िया से फ्राई कर लीजिए, लेकिन गैस का फ्लेम हाई नहीं करें। अगर हाई कर देंगे तो जिनका कलर है बहुत ज़्यादा लाल हो जाएगा और ये कच्चे रह जाएंगे। तो ज़रूरत के हिसाब से आप लो टू मीडियम फ्लेम पे इन्हें फ्राई कीजिए। तो बस इसी तरह से थोड़ी थोड़ी देर में हम इनकी साइड चेंज करते जाएंगे। आप देख सकते हैं ना कितने बढ़िया से क्रिस्पी हो चुके हैं। तो वैसे तो ये बिल्कुल तैयार है, हम इन्हें बाहर निकाल लेते हैं। तो अगर आपको चीज़ बढ़िया से मेल्ट चाहिए तो हाई फ्लेम पे आप इसे कुछ सेकंड के लिए और रहने दीजिए। यहाँ पर देखिए चीज़ बढ़िया से मेल्ट हो चुका है। तो अब मैंने इन्हें बाहर निकाल लिया है। तो है ना फ्रेंड्स, बहुत ही मज़ेदार रेसिपी, ट्राई ज़रूर से कीजिए। तो आज की रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताइए। और अगर रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।